दोस्तों, Purnea airport को लेकर अब तमाम अटकलों पर विराम लगने वाला है। जी हां, आपको बताएं कि अब Purnea airport बिहार का चौथा एयरपोर्ट बनकर तैयार हो सकता है। दरअसल बिहार सरकार और एयरपोर्ट अथॉरिटी के साथ जो एमओयू साइन करने वाली है, उसके प्रारूप पर बिहार कैबिनेट ने स्वीकृति दे दी है। इस बार के एमओयू में मुख्य रूप से इन बातों का जिक्र किया गया है कि बिहार सरकार एयरपोर्ट के लिए जो जमीन देगी वो सरकार बगैर एंक्रोचमेंट को उपलब्ध कराएगी। साथ ही सरकार फोर लेन से सड़क मार्ग की कनेक्टिविटी देगी, बिजली और पानी की उपलब्धता भी सुनिश्चित करेगी। अब टर्मिनल बिल्डिंग बनने वाला है। इसके अलावा अधिग्रहित भूमि दो फेज में एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया को हस्तांतरित होगा। भूमि अधिग्रहण का मामला 25 अप्रैल 2022 को निपट चुका है। इसके अलावा केंद्रीय उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने जवाब दिया है। श्री संतोष कुमार कुशवाहा ने लोकसभा में ये मुद्दा उठाया था। तो ये बिहार वासियों के लिए एक अच्छी खबर है। बहुत जल्द ही पूर्णिया जिले में एयरपोर्ट के निर्माण कार्य की शुरुआत होने वाली है। ऐसा बताया जा रहा है कि इसी साल से निर्माण कार्य का शुभारंभ होगा। इसके लिए बिहार कैबिनेट की बैठक में 30 मई को मंजूरी दे दी गई है। वहीं पूर्णिया के सांसद संतोष कुशवाहा ने केंद्रीय नागरिक विमानन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया से भी मुलाकात की है। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया और नागरिक विमानन मंत्रालय के सभी शर्तों को बिहार सरकार ने स्वीकार भी किया है। इसके बाद पूर्णिया हवाई अड्डे पर सिविल इनक्लेव के निर्माण के लिए एएआई और राज्य सरकार के बीच एमओयू की स्वीकृति भी दे दी गई है। आपको बता दें कि सांसद संतोष कुशवाहा ने केंद्रीय मंत्री को पत्र लिखा था, जिसके बाद मंत्री ने कहा था कि विमान सेवा की शुरुआत के लिए बिहार सरकार को अलग से 15 एकड़ जमीन उपलब्ध कराना पड़ेगा। इसके साथ साथ एनएच कनेक्टिविटी के लिए भी ठोस आश्वासन देने की बात कही गई थी। हवाई अड्डे के निर्माण को लेकर 15 एकड़ भूमि से जुड़ी तकनीकी समस्या को बिहार कैबिनेट की बैठक में हल कर लिया गया था, जिसके बाद एयरपोर्ट निर्माण को मंजूरी मिली है। वहीं सांसद संतोष कुशवाहा ने मामले की जानकारी दी कि पूर्णिया हवाई अड्डे पर नए सिविल एनक्लेव के निर्माण हेतु एयरपोर्ट अथॉरिटी और राज्य सरकार के बीच शीघ्र ही एमओयू पर हस्ताक्षर किया जाएगा। एयरपोर्ट के निर्माण के बाद आम लोगों के लिए काफी फायदेमंद भी होगा। वहीं पूर्णिया जिले वासियों के साथ ही आसपास के जिले के लोगों को भी इसका सीधा फायदा होगा। कहा जा रहा है कि एयरपोर्ट के बिल्डिंग के निर्माण कार्य के बाद जल्द ही एयरपोर्ट की शुरुआत हो जाएगी। इससे पूर्णिया का काफी विकास होगा, जिससे कि अर्थव्यवस्था को बढ़ाने में मदद मिलेगी।